So hi everyone, welcome to Induction Physics by Imran Khan. तो इस वीडियो लेक्चर में हम डिस्कस करने वाले हैं about last ten years PYQs based on numericals from chapter number two mechanicalpropertiesoffluids. तो चलिए समझते हैं कि chapter नंबर टू से वो कौन-कौन से इंपॉर्टेंट Numericals जो बोर्ड में पूछे गए थे उनका यहाँ पर हम solution देखने वाले हैं। तो एक बात मैं यहाँ पर क्लियर कर दूं कि अगर किसी भी स्टूडेंट को फॉर्मूला से रिलेटेड कोई प्रॉब्लम हो तो एक बार channel की playlist को आप ज़रूर विजिट करो, वहाँ पर Formulas का भी एक playlist बना हुआ है, तो उस playlist को आप वॉच करो और उससे रिलेटेड जो भी chapter के आपको फॉर्मूला चाहिए है एटलीस्ट उनका पूरा वीडियो ना वॉच करो तो भी चलेगा, बट उसका आप स्क्रीनशॉट ले लो, तो जब भी हम पर्टिकुलर chapter के Numerical को सॉल्व करेंगे तो वो Numerical आपके सामने होने चाहिए, ताकि जब मैं इन फॉर्मूलेस को अप्लाई करूंगा तो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा आसानी होगी। तो सबसे पहले यहाँ पर हम जो Numerical की बात करने वाले हैं, ये पर्टिकुलर क्वेश्चन फरवरी 2023 यानी कि लास्ट ईयर ही एग्जाम में आया था। तो यहाँ पर क्या गिवन है, calculate the work done in blowing a soap bubble to a radius of 1 centimetre. तो यहाँ पर क्लियरली हमें क्या बोला है, कैलकुलेट द वर्क डन। तो हमें यहाँ पर वर्क डन निकालना है और वर्क डन का फॉर्मूला क्या है यहाँ पर, डी डब्ल्यू। तो देखो बीच बीच में मैं फॉर्मूला आपको थोड़ा डिटेल में भी समझाते जाऊंगा जहां पर जो नेसेसरी होगा, लेकिन बेटर है कि आप एक बार channel की playlist को ज़रूर विजिट किया करो ताकि आपको एक बेसिक आइडिया मिल सके कि वहां पर मैंने Numerical solution एक्सरसाइज के, Numerical solution सॉल्व एग्जाम्पल के, कुछ Chapters के भी मैंने oneshot और डेरिवेशन टाइप वहाँ पर वीडियोस अपलोड किए हुए हैं और साथ ही साथ में आपको reciprocal, square root वगैरह के भी वीडियोस मिल जाएंगे, तो एक बार उसे आप अच्छे से विजिट करो। तो सबसे पहले यहाँ पर क्वेश्चन में क्या कैलकुलेट करने को बोला है, वर्क डन कैलकुलेट करने को बोला है। और आगे यहाँ पर हमें क्या गिवन है, सोप बबल दिया है to a radius which is 1 centimetre. तो सोप बबल का रेडियस हमें गिवन है जिसकी value क्या है, 1 सेंटीमीटर। तो वापस से वही बात आती है, सबसे पहले तो हमें सेंटीमीटर से मीटर में कन्वर्ट करना होगा। तो याद रखना है सेंटीमीटर से मीटर में कन्वर्ट करने के लिए हम क्या करते हैं, ten raise to minus two से मल्टीप्लाई। आगे क्या बोला है क्वेश्चन में, the surface tension of soap solution is. हमें यहाँ पर सरफेस टेंशन की value गिवन है और इसकी value जो दिया है दैट इज 2.5 into ten raise to minus two और इसका यूनिट होता है न्यूटन पर मीटर। तो ये हमारे पास गिवन डेटा है। अब इसके बेसिस पर हम अपने क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं। तो एक बात मैं क्लियर कर दूं कि देखो वर्क डन का फॉर्मूला मैं इसलिए यहाँ पर डिस्क्राइब करने वाला हूँ बिकॉज इससे रिलेटेड कई सारे Numericals Board Exam में पूछे जा चुके हैं। तो सबसे पहले आपने एक टॉपिक पढ़ा होगा that is relation between surface energy and surface tension. Almost इस chapter के मैंने सारे Derivations कराए हुए हैं, तो आप जाके Derivations को भी कंप्लीट कर सकते हो। तो वहाँ पर हमें एक फॉर्मूला मिलता है D W is equal to T D A. क्या मिलता है, D W is equal to T D A. तो डी डब्ल्यू का यहाँ पर मतलब होता है वर्क डन, या इसी को हम सरफेस एनर्जी भी कहते हैं। टी का मतलब है सरफेस टेंशन और डी ए का मतलब होता है इंक्रीज इन एरिया, या उसे आप चेंज इन एरिया भी कह सकते हो। अब इस फॉर्मूले को मैं थोड़ा इलेबोरेट कर रहा हूँ और बताता हूँ कि किस कंडीशन में किस तरीके से इस फॉर्मूले का यूज़ करना है, ठीक है।
अब अगर मान लो कि कोई क्वेश्चन हमारा ऐसा है जहां पर हमें दो एरिया गिवन है, तो इस फॉर्मूले को आप ऐसे लिखोगे टी और यहाँ पर लिखोगे A two minus A one. याद रखना ये फॉर्मूला आपको कब अप्लाई करना है, जब क्वेश्चन में दो एरिया गिवन हो, ठीक है। अब मान लो ऐसा हो सकता है कि क्वेश्चन में एरिया गिवन ना हो तो क्या करोगे, वहां पर रेडियस गिवन होगा। तो अगर दो रेडियस गिवन होगा तो इस फॉर्मूले को ऐसा लिखना है, because area of sphere क्या होता है, फोर पाई आर स्क्वायर, तो ये हो जाएगा आर टू का square minus four pi R one का स्क्वायर। हम एरिया ऑफ स्फीयर क्यों लगा रहे हैं, क्योंकि अगर हम सोप बबल की बात करें या लिक्विड ड्रॉप की बात करें तो वहाँ पर उसका जो शेप होता है वो स्फेरिकल शेप होता है, और एरिया ऑफ स्फीयर का फॉर्मूला क्या होता है, फोर पाई आर स्क्वायर. तो अगर कभी क्वेश्चन में दो रेडियस गिवन होगा और हमें वर्क डन कैलकुलेट करना होगा या सरफेस एनर्जी, तो यहाँ पर हम इस फॉर्मूले का यूज़ करेंगे, फोर पाई को बाहर निकाल लेंगे, R two square minus R one square, ठीक है। तो अब यहाँ पर ये फॉर्मूला आप कब यूज़ करोगे, जब डायरेक्टली आपको इंक्रीज इन एरिया गिवन होगा। ये फॉर्मूला आप कब यूज़ करोगे, जब ए वन ए टू दोनों एरिया गिवन होगा। और ये फॉर्मूला आपको तब यूज़ करना है जब radius R one R two दोनों गिवन हो। लेकिन अब यहाँ पर एक और सिचुएशन आने वाली है जहाँ पर क्वेश्चन में सिर्फ एक ही रेडियस गिवन होगा, जैसे कि ये हवा, ये वाला हमारा क्वेश्चन है। तो यहाँ पर हमें क्या करना है, D W is equal to लिखना है T into four pi R square, ठीक है। तो अगर कभी क्वेश्चन में एक ही रेडियस गिवन हो तो आपको डायरेक्टली फॉर्मूला क्या यूज़ करना है, D W is equal to four pi R square, ठीक है। बिकॉज इसमें इनिशियल सरफेस एरिया हम जीरो कंसिडर कर लेंगे तो एक ही आर बचेगा। तो ये फॉर्मूला आपको इंपॉर्टेंटली याद रखना है, ठीक है, कि जब भी क्वेश्चन में सरफेस एनर्जी या वर्क डन पूछा हो और उसमें एक ही रेडियस मेंशन किया हो तो आपको सीधा फॉर्मूला यूज़ करना है T into four pi R square. अब यहाँ पर एक और इम्पॉर्टेंट बात मैं आपको बता दूं कि जितने भी फॉर्मूला हमने यहाँ पर लिखे हैं ये एक्सेप्ट सोप solution के लिए वैलिड है। किसके लिए? एक्सेप्ट सोप solution. मतलब कि अगर नॉर्मली क्वेश्चन में बोला है कि लिक्विड का ड्रॉप है, क्या बोला है क्वेश्चन में, लिक्विड का ड्रॉप है, तो आप ये फॉर्मूला अप्लाई कर सकते हो। लेकिन अगर क्वेश्चन में सोप solution वर्ड आ गया, क्या आ गया, सोप solution, तो सोप solution या सोप बबल ऐसा कोई वर्ड अगर आ गया तो आपको यही फॉर्मूलाज लिखने हैं। खाली करना क्या है कि इन सारे फॉर्मूले के आगे ना टू ऐड कर देना है, यानी कि D W is equal to क्या करेंगे, टू टी डी ए, ठीक है। उसी तरीके से जो D W is equal to क्या लिखा है, तो इसको ऐसा लिख लेंगे D W is equal to two T A two minus A one. ये हम ऐसा इसलिए करते हैं क्योंकि जो सोप बबल होता है उसको दो एक्स्ट्रा फ्री सरफेसेस होते हैं, तो उसका जो सरफेस एरिया होता है वो एट पाई आर स्क्वायर होता है। तो बजाय बीच में एट पाई आर स्क्वायर लिखने से अच्छा है कि हम यही फॉर्मूला सेम रखेंगे, खाली आगे टू लगा देंगे, तो याद करने में भी आसानी रहेगी और हमारे बड़े आसानी से क्वेश्चन सॉल्व हो जाएंगे। उसी तरीके से अगर दो एरिया रेडियस गिवन है तो इसी फॉर्मूले को लिखेंगे टू टी और यहाँ पर ये क्या हो जाएगा R two two T इंटू फोर पाई और क्या हो जाएगा आर टू का स्क्वायर माइनस आर वन का स्क्वायर। सिमिलरली अगर हमें यहाँ पर सिर्फ एक ही रेडियस गिवन है और सोप की बात हो रही है तो इसको लिखेंगे two T into four pi R square, ठीक है। तो अब ये जो हमने क्वेश्चन अभी अभी देखा, इस क्वेश्चन में आपको क्या समझ में आया कि ये पर्टिकुलरली सोप बबल की बात कर रहा है। तो फॉर्मूला क्या याद रखना है सोप बबल के लिए, two T into four pi R square. तो ये जो दोनों मैंने आपको बताए हैं ये फॉर्मूले कोई अलग-अलग नहीं है, सिमिलर फॉर्मूले हैं, बस खाली याद क्या रखना है, सोप solution या सोप का नाम आ गया तो आगे फॉर्मूले में टू लगा देना है, बाकी यही सारे फॉर्मूले आपको याद रखना है, ठीक है। ये मैंने इसके लिए डिस्क्राइब कर दिया है क्योंकि अभी हम जब क्वेश्चन सॉल्व करेंगे तो आपको समझ में आएगा कि इससे रिलेटेड कई सारे क्वेश्चंस गिवन हैं। तो चलिए अब हम मेन अपने क्वेश्चन पे आते हैं। तो इस क्वेश्चन में हमें वर्क डन कैलकुलेट करना था। तो अब यहाँ पर हम सिंपली इसे लिखते हैं D W is equal to, इसका फॉर्मूला मुझे ज़्यादा एक्सप्लेन करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, आपको समझ गया होगा क्या फॉर्मूला लगेगा, two T into four pi R square. Therefore अब आगे इसे मैं लिखता हूँ तो ये हो जाएगा D W is equal to T. अच्छा टी की वैल्यू यहाँ पर कितना दिया था, it is given two point five into ten raise to minus two, ठीक है, और इंटू क्या है यहाँ पर फोर पाई आर स्क्वायर. तो अब यहाँ पर हम इसे कुछ इस तरीके से लिख लेते हैं, four into pi into R square. देखो आर स्क्वायर की वैल्यू क्या होगी, आप जान रहे हो कि आर की वैल्यू माइनस टू है, तो इसको स्क्वायर करूंगा तो क्या हो जाएगा, माइनस फोर हो जाएगा, ठीक है, ये बात आपको याद रखना है। तो देयरफॉर ये हो जाएगा D W is equal to, अच्छा two into two point five करेंगे तो क्या होगा, फाइव हो जाएगा ना, तो फाइव लिख देता हूँ, इंटू क्या हो जाएगा फोर पाई, और ये हो जाएगा ten raise to minus six, ठीक है। तो देयरफॉर फाइनली हम इसे क्या लिखेंगे, we will write D W is equal to, अब आप जानते हो कि फाइव फोर ज़ा कितना होता है ट्वेंटी, तो पाई की वैल्यू लिख लेंगे थ्री पॉइंट वन फोर टू, और फाइव फोर ज़ा होता है twenty into ten raise to क्या हो जाएगा माइनस सिक्स। अब हमें यहाँ पर क्या करना है, इसे सिंपली मल्टीप्लाई करना है। तो D W is equal to zero को मैं एज इट इज़ रख देता हूँ, टू फोर ज़ा सॉरी टू टू ज़ा कितना हो जाएगा फोर, टू फोर ज़ा एट, टू वन ज़ा टू और टू थ्री ज़ा सिक्स हो जाएगा। क्या हो जाएगा टू थ्री ज़ा सिक्स। अब आप यहाँ पर देखो वन टू थ्री के बाद डॉट लगा दो, into ten raise to minus six लिख लो। तो देयरफॉर फाइनल आंसर जो हमें मिला वो क्या मिला, D W is equal to sixty two point eight four into ten raise to minus six, और इसका ऐसा यूनिट होता है जूल। तो इस तरीके से हमने कैलकुलेट कर लिया। तो इस तरीके से हमें इस क्वेश्चन का आंसर मिल गया कि जो वर्क डन हुआ वो कितना हुआ, sixty two point eight four into ten raise to minus six joule. इसके बाद हम नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, और ये पर्टिकुलरली क्वेश्चन जुलाई 2022 के एग्जाम में आया था। तो चलिए इसे डिस्कस करते हैं। यहाँ पर क्या दिया है, find the difference of pressure between inside and outside of a spherical water drop of radius two millimetre. यानी ये क्लियरली हमें बोल रहा है कि मान लो कि एक कोई ड्रॉप है और इस ड्रॉप के अंदर का प्रेशर है पी आई और बाहर का प्रेशर है पी नॉट. बेसिकली एक डेरिवेशन है जिसे हम कहते हैं Excess pressure inside a liquid drop, या इसी डेरिवेशन को बोला जाता है Laplace's law of spherical membrane. इसका भी डेरिवेशन मैंने कराया हुआ है, तो आप जाके इसको विजिट करके देख सकते हैं कि किस तरीके से इसका फाइनल फॉर्मूला हमें मिलता है। और ये एक इंपॉर्टेंट डेरिवेशन है, एग्जाम में फोर मार्क्स के लिए पूछा जाता है। तो अंदर का प्रेशर पी आई है, बाहर का प्रेशर पी नॉट है, राइट। तो जो एक्सेस प्रेशर होता है वो हमेशा क्या होता है, P I minus P naught, क्योंकि किसी भी स्फेरिकल शेप वाले ऑब्जेक्ट में अंदर प्रेशर ज़्यादा होगा और बाहर प्रेशर कम होगा। तो यहाँ पर जो हमें फाइंड आउट करने को बोला है उसने क्या बोला है, प्रेशर डिफरेंस निकालना है। तो अल्टीमेटली यहाँ पर हमें उसने बोला है कि P I minus P naught आपको फाइंड करना है, ठीक है। और आगे क्वेश्चन में क्या बोला है, outside a spherical water drop of radius two millimetre. तो ये जो हमने ड्रॉप लिया है इसका रेडियस हमें गिवन है, तो यहाँ पर लिख लेते हैं आर की वैल्यू दिया है टू मिलीमीटर। अब आप जानते हो इसे मिलीमीटर से किस में कन्वर्ट करना पड़ेगा, मीटर में, तो इसे लिखेंगे two into ten raise to minus three metre. तो याद रखना है कि मिलीमीटर से मीटर में कन्वर्ट करने के लिए हमें वैल्यू को ten raise to minus three से मल्टीप्लाई करना होता है। जबकि यहाँ पर सरफेस टेंशन हमें गिवन है और इसकी वैल्यू दिया है seventy three into ten raise to minus three newton per metre, ठीक है। एक और इम्पॉर्टेंट बात मैं आपको बता दूं, हो सकता है कि किसी के लिए वीडियो फास्ट भी हो सकती है या किसी के लिए स्लो भी हो सकती है, तो आप कोशिश करो कि उसमें जो सेटिंग होती है उसके थ्रू आप इसे फास्ट एंड स्लो कर लेना, ठीक है। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। तो हमें यहाँ पर एक्सेस प्रेशर निकालना है, तो P I minus P naught, इसका फॉर्मूला होता है टू टी अपॉन आर। क्या फॉर्मूला होता है, टू टी अपॉन आर. और यहाँ पर भी आपको वही इंपॉर्टेंट बात याद रखना है कि अगर क्वेश्चन में सोप वर्ड दे दिया, सोप बबल है, ठीक है, अगर सोप बबल दे दिया तो यही फॉर्मूला हो जाएगा P I minus P naught is equal to four T upon R. तो अगर आप फॉर्मूले की वीडियो देख लेते हो तो इतना सब कुछ कन्फ्यूज़न नहीं होगा, आपको सारी बातें क्लियर हो जाएंगी, ठीक है। तो आप एक बार चैनल की playlist को जरूर विजिट करना। तो यहाँ पर P I minus P naught is equal to two T upon R, ये अपना फॉर्मूला है। तो चलो वैल्यू रखते हैं। तो P I minus P naught is equal to यहाँ पर हो जाएगा टू, टी की वैल्यू जो हमें गिवन है that is seventy three into ten raise to minus three upon, upon में यहाँ पर क्या हो जाएगा आर, आर की वैल्यू क्या है two into ten raise to minus three. तो ten raise to minus three, ten raise to minus three cancel, two से टू कैंसल। तो यार ये बहुत ही सिंपल आंसर था। यहाँ से अपने को फाइनल आंसर मिला P I minus P naught is equal to seventy three और इसका यूनिट होता है न्यूटन पर मीटर स्क्वायर, ठीक है। तो इस तरीके से हमें एक्सेस प्रेशर का आंसर मिल गया। तो आप देखोगे कि देखो यार, डरना नहीं है, ठीक है, Numerical से। Numerical से आपको बिल्कुल भी डरना नहीं है, Numerical से भागना नहीं है। जितने ज़्यादा से ज़्यादा आप Numerical सॉल्व करते हो ना, उतना अच्छी बात होती है आपके लिए, क्योंकि बिना Numericals के थियरी के बेसिस पर फिजिक्स में बहुत अच्छे मार्क्स स्कोर कर पाना काफ़ी डिफिकल्ट हो जाता है। लेकिन अगर आप एटलीस्ट 50 टू 70% Numericals कर लेते हो तो उससे आपका काफ़ी हेल्प हो जाएगा और आपका थियरी के मार्क्स प्लस Numericals के मार्क्स जब ऐड होंगे तो काफ़ी अच्छा आपका रिजल्ट बन जाएगा। तो इसके लिए Numericals पे आपको ज़्यादा से ज़्यादा ध्यान देने की ज़रूरत है। और आप देख ही रहे हो कि जिस टाइप के हम Numerical सॉल्व कर रहे हैं यार, तो इतने लेंथी नहीं आते हैं, बहुत ही रेयर क्वेश्चंस होते हैं जहां पर log antilog या बहुत ज़्यादा कैलकुलेशन करना पड़ता है। तो बाकी जो क्वेश्चंस होते हैं वो ऑलमोस्ट थोड़ा ईजी ही होते हैं और ख़ास तौर से 2 मार्क्स टाइप वाले Numerical तो बहुत ईजी होते हैं। तो आपको Numericals पे थोड़ा ध्यान देना चाहिए और जितने ज़्यादा से ज़्यादा Numerical आप कर सकते हो उतने सॉल्व करो। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, दैट इज़ क्वेश्चन नंबर अब हमारा 3 बन जाता है और ये पर्टिकुलर क्वेश्चन मार्च 2022 में पूछा गया था। यानी इस तरीके से आप समझ सकते हो कि इस साल एग्जाम में 2 क्वेश्चन पूछे गए थे, ठीक है। तो यहाँ पर सबसे पहला क्वेश्चन क्या बोला है, 8 droplets of water each of radius 0.2 millimetre coalesce into a single drop. इसका कहने का मतलब ये है कि 8 छोटे-छोटे ड्रॉप हैं ऐसे, 1 2 3 4 5 6 और ये मान लो 7 और 8, 8 ऐसे छोटे-छोटे ड्रॉप हैं और ये मिल के एक बड़ा सा ड्रॉप फॉर्म कर रहे हैं। क्या कर रहे हैं, छोटे-छोटे ड्रॉप मिल के क्या कर रहे हैं, बड़ा सा ड्रॉप फॉर्म कर रहे हैं। तो हम मान लेते हैं कि जो बड़ा सा ड्रॉप फॉर्म हुआ है इसका रेडियस कैपिटल आर है और ये जो छोटे ड्रॉप फॉर्म हुए हैं इनका रेडियस क्या है, स्मॉल are है, ठीक है, ओके। अब क्वेश्चन के अकॉर्डिंग अगर हम देखें तो उन्होंने क्या दिया है कि 8 droplets of water each of radius 0.2 millimetre, मतलब हर एक ड्रॉप का रेडियस दिया है। तो स्मॉल ड्रॉप के रेडियस को हम स्मॉल are से डिनोट करेंगे और इसकी value यहाँ पर जो हमें गिवन है दैट इज 0.2 मिलीमीटर दिया है। तो वापस वही बात आती है कि इसे हमें कन्वर्ट करना पड़ेगा, तो ये हो जाएगा 0.2 into ten raise to minus three metre. Done. आगे क्वेश्चन में क्या बोला है, find the decrease in the surface area. हमें decrease in the surface area मतलब क्या निकालना है, डी ए निकालना है। तो ये बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है यार, इसको कैसे निकालेंगे देखो। डी ए का मतलब क्या होता है, डी ए का सिंपल से मतलब होता है A two minus A one, final area minus initial area. अब यहाँ पर देखो एक मैं बात आपको बताता हूँ कि फाइनल एरिया किसे कंसिडर करना है और इनिशियल एरिया किसे कंसिडर करना है। तो ये याद रखना है कि जो नंबर्स में ज़्यादा है उन्हें फाइनल एरिया मानना है और जो नंबर्स में कम है उन्हें इनिशियल एरिया मानना है। फिर चाहे 8 ड्रॉप से एक ड्रॉप फॉर्म हो रहे हों या 1 ड्रॉप से 8 ड्रॉप फॉर्म हो रहे हों, इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता है। बस आपको एक ही बात का याद रखना है कि जो नंबर्स में ज़्यादा होंगे उनको एरिया ए टू लेना है और जो नंबर्स में कम होंगे उनको ए वन लेना है, ठीक है। ऐसा करने से होगा क्या कि आपका आंसर नेगेटिव में नहीं आएगा।
तो देयरफॉर आगे हम इसे सॉल्व करते हैं तो क्या हो जाएगा, D A is equal to, अब आप जानते हो कि हमें एरिया गिवन नहीं है बल्कि रेडियस दिया है, और हम जानते हैं कि एरिया ऑफ स्फीयर का फॉर्मूला होता है फोर पाई आर स्क्वायर। तो यहाँ पर हम लिख लेंगे फोर पाई आर स्क्वायर। अच्छा, यहाँ पर टोटल कितने ड्रॉप हैं, एट ड्रॉप है, तो यहाँ पर आगे एट लगा देना है। तो यहाँ पर हम आगे क्या लगा देंगे, एट माइनस क्या हो जाएगा, फोर पाई कैपिटल आर का स्क्वायर, यानी कि एट छोटे छोटे ड्रॉप का area four pi r square multiplied by eight हो जाएगा, और बड़े से ड्रॉप का जो एरिया है वो क्या हो जाएगा, फोर पाई आर स्क्वायर. अब हम इसे क्या करते हैं कि देखो आपको फोर पाई कॉमन दिख रहा है तो फोर पाई को मैं बाहर निकाल लेता हूँ, तो अंदर क्या आ जाएगा, एट आर स्क्वायर माइनस क्या हो जाएगा, कैपिटल आर का स्क्वायर। अब प्रॉब्लम ये है कि यहाँ पर हमें कैपिटल आर की वैल्यू गिवन नहीं है, तो हमें कैपिटल आर की वैल्यू तो निकालना पड़ेगा। तो अब यहाँ पर हमें कंडीशन यूज़ करने वाले हैं, इसको ध्यान से देखना। अगर ऐसा कभी क्वेश्चन में आ जाए कि जिसमें स्मॉल आर तो गिवन हो लेकिन कैपिटल आर ना हो, या कैपिटल आर गिवन हो स्मॉल आर गिवन ना हो, तो इसके लिए बस आपको एक फॉर्मूला यूज़ करना है, that is volume of eight drop is equal to volume of one drop. ये तो आप भी जानते हो कि आठ ड्रॉप से मिलके ही तो एक ड्रॉप बना है, मतलब वॉल्यूम दोनों का सेम होगा। अब यहाँ पर हम लिखेंगे एट। अच्छा, वॉल्यूम ऑफ ड्रॉप यानी कि वॉल्यूम ऑफ स्फीयर क्या होता है, four by three pi r cube, और बड़े से ड्रॉप का जो वॉल्यूम हो जाएगा वो क्या हो जाएगा, four by three pi capital R का क्यूब। तो यहाँ से four by three, four by three pi से पाई क्या हो गया, कैंसल। एट को मैं क्या लिख सकता हूँ, टू आर का होल क्यूब लिख सकता हूँ, और ये क्या हो जाएगा, कैपिटल आर का क्यूब। तो यहाँ से आपको एक बात समझ में आ गई कि आर की वैल्यू क्या आ गई, two times of small r. ये फॉर्मूला आपको यूज़ करना आना चाहिए, ठीक है। अगर कभी ऐसा क्वेश्चन में होता कि एक ड्रॉप से एट ड्रॉप फॉर्म हो रहे हैं, वन ड्रॉप से एट ड्रॉप फॉर्म हो रहे हैं, तो और वहाँ पर कैपिटल आर की वैल्यू गिवन होती और हमें स्मॉल आर निकालना होता, तो यही स्टेप हम करते, खाली स्मॉल आर के लिए फिर आर बाई टू हो जाता आंसर, ठीक है। तो अब हम यहाँ पर इसकी वैल्यू रखते हैं, तो ये हो जाएगा D A is equal to four pi और ये हो जाएगा eight r square minus r की वैल्यू टू आर है, तो अगर मैं इसका स्क्वायर करूँगा तो क्या हो जाएगा, फोर आर स्क्वायर. तो देयरफॉर फाइनली इसे हम क्या लिखेंगे, D A is equal to four pi. अच्छा, eight r square minus four r square करूँगा तो क्या हो जाएगा, फोर आर स्क्वायर हो जाएगा, ठीक है। तो देयरफॉर फाइनली अब हम इसका आंसर लिखते हैं, D A is equal to, अब यहाँ पर देखो आर की वैल्यू कितनी थी पहले वो देख लेते हैं। आर की वैल्यू हमारे पास यहाँ पर क्या थी, zero point two into ten raise to minus three, तो इसका हम डेसिमल हटा के इसे two into ten raise to minus four कर लेते हैं, तो ये और भी आसान नंबर हो जाएगा, ठीक है।
तो यहाँ पर मैं इसे लिखता हूँ फोर पाई इंटू फोर और आर की वैल्यू क्या है, अभी अभी हमने देखा two into ten raise to minus four, तो स्क्वायर करूँगा तो क्या आएगा, four into ten raise to कितना हो जाएगा, माइनस फोर हो जाएगा, ठीक है। Therefore D A is equal to, अब आप याद रखो कि फोर पाई की जो वैल्यू होती है वो होती है ट्वेल्व पॉइंट फाइव सिक्स। बेटर होगा अगर आप इस वैल्यू को याद कर लोगे तो कई बार एग्जाम में इसकी हमें ज़रूरत पड़ जाती है। और फोर फोर जा यहाँ पर क्या है, sixteen into ten raise to minus four, तो therefore D A is equal to sixteen से इसे मल्टीप्लाई करो तो क्या आएगा, अगर हम सिक्सटीन से मल्टीप्लाई करेंगे इसे तो, तो सिक्सटीन सिक्स ज़ा नाइन्टी सिक्स, बैलेंस नाइन आएगा, सिक्सटीन फाइव ज़ा एटी और नाइन क्या हो जाएगा एटी नाइन और बैलेंस एट आएगा, सिक्सटीन टू ज़ा थर्टी टू प्लस एट फोर्टी तो ज़ीरो, बैलेंस फोर आएगा, सिक्सटीन वन ज़ा सिक्सटीन प्लस फोर कितना हो जाएगा, ट्वेंटी हो जाएगा, ठीक है, ओके। अब यहाँ पर दो के बाद डॉट लगा देंगे, इंटू क्या हो जाएगा, ten raise to minus four हो जाएगा। तो, तो देयरफॉर अगर आप बुक के आंसर से मैच करना चाहते हो तो इसे आप ऐसा लिख लो, that will be equal to ये two point zero zero nine six into ten raise to minus six हो जाएगा, ठीक है। तो अगर आप देखोगे वहाँ पर गिवन है two point zero one one into ten raise to minus six, तो ये ऑलमोस्ट सेम वैल्यू है, इसमें कोई फ़र्क नहीं है, because nine is greater than five तो एक नंबर दे देगा तो वही वैल्यू होने वाली है। और आप इसे थोड़ा एक बार मल्टीप्लाई करके भी देख लेना, जो भी आंसर आएगा वो इसका करेक्ट आंसर होगा, क्योंकि मैंने जो मल्टीप्लाई किया है तो उससे मुझे यही आंसर मिल रहा है। तो हो भी सकता है कि पॉइंट डेसिमल में वैल्यूज़ थोड़ा आगे पीछे हो जाए, बट यही इसका एक्यूरेट आंसर है, ठीक है। तो आपको याद रखना है कि पॉइंट में कभी भी डिफरेंस हो सकता है, उसके पीछे रीज़न ये होता है क्योंकि यहाँ पर जो मैंने पाई की वैल्यू कंसिडर की है, ये पाई की वैल्यू है थ्री पॉइंट वन फोर, और बुक में क्या करते हैं वो कभी-कभी जो पाई की वैल्यू यूज़ करते हैं वो यूज़ करते हैं थ्री पॉइंट वन फोर टू। तो इस वैल्यू को यूज़ करने से और इस वैल्यू को यूज़ करने से कोई खास फ़र्क नहीं आएगा। अगर आपने पाई की value three point one four two use की तो आपको आंसर मिलेगा, ये वाला आंसर मिल जाएगा, दैट इज़ टू पॉइंट क्या दिया यहाँ पर two point zero one one into ten raise to minus six मिल जाएगा, ठीक है। तो दोनों आंसर सही है यार, बिकॉज आप जानते हो कि यहाँ पर जो नाइन है it is greater than five, तो एक नंबर इसे दे देगा तो वही बात हो जाएगी, टू पॉइंट जीरो वन में आंसर आ जाएगा, ठीक है। तो इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है। अच्छा, इसका यूनिट क्या होता है, मीटर स्क्वायर, तो वो ज़रूर लिख लेना। नेक्स्ट अब हम देखते हैं क्वेश्चन नंबर फोर। ये पर्टिकुलर क्वेश्चन आपको अक्टूबर टू थाउजेंड ट्वेंटी वन के बोर्ड एग्जाम में पूछा गया था। तो चलिए देखते हैं क्या गिवन है। Compare the amount of work done in blowing a two soap bubble of radius in the ratio of four is to five. यानी हमें यहाँ पर क्या गिवन है, हमें इसने बोला है कि हमें वर्क डन को कंपेयर करना है, ठीक है। तो वर्क डन का कंपेयर करने का मतलब होता है रेशियो निकालना, सिंपल सी बात है। तो हमें वर्क डन का कंपेयर करना मतलब डी डब्ल्यू वन अपॉन क्या करना है, डी डब्ल्यू टू का रेशियो निकालना है। जबकि क्वेश्चन में रेडियस का रेशियो गिवन है और रेडियस का रेशियो यहाँ पर क्या गिवन है, यानी R one by R two की जो वैल्यू हमें गिवन है दैट इज फोर अपॉन फाइव, ये हमारे पास गिवन वैल्यू है।
अब इसे सॉल्व करना बहुत आसान है बिकॉज हमने वर्क डन का फॉर्मूला पढ़ा है। वर्क डन का फॉर्मूला होता है सोप के लिए क्या फॉर्मूला होता है, two T into D A, ठीक है, यही फॉर्मूला होता है। और मैंने आपको एक चीज़ और बताई थी कि अगर क्वेश्चन में सिर्फ रेडियस गिवन होगा तो हम ये क्या यूज़ करने वाले हैं, two T into four pi R का स्क्वायर, ठीक है। ये फॉर्मूला पहले मैं आपको बना के बता देता हूँ, फिर आपको मैं इसका डायरेक्ट फॉर्मूला भी दे दूंगा, वही डायरेक्ट फॉर्मूला आपको अप्लाई करना होगा अगर ऐसे कोई क्वेश्चन आ गए तो। तो अब यहाँ पर क्या होगा देखो, देयरफॉर दो इक्वेशन हम बनाएंगे, एक डी डब्ल्यू वन का और एक आर वन के लिए। सिमिलरली एंड दूसरा इक्वेशन क्या बनेगा, D W two is equal to two T into four pi और ये क्या हो जाएगा आर टू का स्क्वायर। तो जब हम इसे कंपेयर करेंगे तो कंपेयर करने का मतलब है कि हम इसे लिखेंगे D W one upon D W two is equal to, तो ये क्या हो जाएगा two T into four pi R one का square upon two T into four pi R two का स्क्वायर। तो अब देखो two T two T cancel, four pi से फोर पाई कैंसिल। तो अब यहाँ पर आपको एक बात समझ लेना है कि जब भी इस तरह का कोई क्वेश्चन आए वहाँ पर सिर्फ रेडियस का रेशियो गिवन हो और आपको सरफेस एनर्जी या वर्क डन का रेशियो पूछे तो आप डायरेक्ट फॉर्मूला यूज़ करोगे R one square upon R two square. ये फॉर्मूला आपको डायरेक्टली याद रख लेना है और इसे यूज़ कर लेना है। तो जो स्टेप मैं आपको करके अभी मैंने बताया है ये स्टेप आपको अप्लाई करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, ये वाले सारे स्टेप आपको ज़रूरत नहीं पड़ेगी, आप डायरेक्टली ये फॉर्मूला अप्लाई कर लेना। तो चलो वैल्यू हम यहाँ पर रखते हैं, बहुत सिंपल आंसर है इसका। तो therefore D W one upon D W two is equal to, अच्छा आर वन की वैल्यू क्या है फोर और are to की वैल्यू क्या है फाइव, तो यहाँ पर फोर बाई फाइव का क्या हो जाएगा होल स्क्वायर। तो देयरफॉर आंसर क्या मिल जाएगा D W one upon D W two is equal to sixteen upon twenty five, ठीक है। तो फाइनली जो आपको यहाँ पर रेशियो मिलता है D W one upon D W two का, वो क्या रेशियो मिलता है, that is sixteen is to twenty five. तो इस तरीके से हमें ये आंसर मिल गया। तो देखो फॉर्मूले को इम्प्लीमेंट करना बहुत अच्छे से आना चाहिए, तभी हमारे Numerical बहुत आसान बन पाते हैं, ठीक है। यानी इस Numerical में देखो खास कुछ नहीं था, ऐसा कोई बड़े कैलकुलेशन नहीं थे, लेकिन थोड़ा सा इम्प्लीमेंटेशन करना आना चाहिए कि किस तरीके से हम इसे आसानी से सॉल्व कर सकते हैं। नेक्स्ट अब हम देखते हैं क्वेश्चन नंबर फाइव, और ये पर्टिकुलर क्वेश्चन मार्च 2020 के एग्जाम में पूछा गया था। तो यहाँ पर 2020 लिखा है तो लिख देते हैं, ठीक है, ओके। तो यहाँ पर क्या गिवन है क्वेश्चन में, calculate the work done in blowing a soap bubble of radius 0.1 metre. तो यहाँ पर सबसे क्लियरली क्या बोला है, कैलकुलेट द वर्क डन। तो वर्क डन कैलकुलेट करना है मतलब हम यहाँ पर क्या लिख लेंगे, डी डब्ल्यू हमें फाइंड आउट करना है, ठीक है। इन ब्लोइंग, और क्या दिया है यहाँ पर, in blowing a soap bubble of radius 0.1 millimetre. तो रेडियस अपने को गिवन है 0.1 मिली, सॉरी मीटर ही गिवन है, राइट, तो मीटर लिख लेते हैं, 0.1 मीटर गिवन है।
और आगे क्वेश्चन में क्या बोला है, सरफेस टेंशन इसका गिवन है, कितना दिया है surface tension, surface tension T की वैल्यू जो हमें गिवन है that is thirty dyne per centimetre. कितना है, थर्टी डाइन पर सेंटीमीटर। तो ये बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है, ये वापस वही फॉर्मूला हमें अप्लाई करना है जो मैंने आपको बताया था कि जब क्वेश्चन में एक ही रेडियस गिवन हो तो वर्क डन का फॉर्मूला क्या यूज़ करना है, two T into four pi R square, क्योंकि यहाँ पर सोप वर्ड यूज़ किया है, राइट। तो मैंने बताया था सोप वर्ड के लिए आपको क्या यूज़ करना है, आगे टू यूज़ करना है। अच्छा, यहाँ पर एक और बात मैं आपको बता दूँ कि यहाँ पर जो सरफेस टेंशन है वो किस में दिया है, सरफेस टेंशन हमें डाइन पर सेंटीमीटर में दिया है, जबकि रेडियस किस में गिवन है, रेडियस हमें मीटर में दिया है। तो हमें यहाँ पर कन्वर्जन करना पड़ेगा। तो हम डाइन पर सेंटीमीटर को किस में कन्वर्ट करेंगे, न्यूटन पर मीटर में। तो देखो किस तरीके से बड़े आसानी से कन्वर्जन करना होता है, मैं आपको बताता हूँ। यहाँ पर सबसे पहले आपको लिखना है थर्टी और यहाँ पर लिखना है डाइन पर सेंटीमीटर, इस तरह से फ्रैक्शन में लिखना है। आगे क्या लिखना है, न्यूटन पर मीटर में कन्वर्ट करना है। तो सबसे पहले आप जानते हो कि डाइन से न्यूटन में कन्वर्ट करने के लिए ten raise to minus five से मल्टीप्लाई करना होगा और सेंटीमीटर से मीटर में कन्वर्ट करने के लिए ten raise to minus two से मल्टीप्लाई करना होगा। तो जब टेन रेस टू टू को मैं माइनस टू को ऊपर लेके जाऊंगा तो ये हो जाएगा ten raise to minus five और यहाँ पर हो जाएगा ten raise to plus two. तो आंसर क्या बचेगा, आंसर बचेगा therefore thirty into ten raise to minus three. ये अपने को क्या मिल गया, टेंशन मिल गया, और अब इसका यूनिट हो जाएगा न्यूटन पर मीटर। तो इस तरीके से कन्वर्जन करना होता है, ठीक है। चलो अब इसकी वैल्यू रख देते हैं। तो देयरफॉर क्या हो जाएगा, D W is equal to two. अच्छा, टी की वैल्यू हमने अभी कैलकुलेट किया है, that is thirty into ten raise to minus three into four into pi की वैल्यू क्या है, थ्री पॉइंट वन फोर टू। अच्छी बात होगी अगर आप पाई की वैल्यू थ्री पॉइंट फोर टू लेते हो तो, अगर आपने थ्री पॉइंट वन फोर भी लिया तो कुछ खास फर्क नहीं पड़ेगा, बट बोर्ड एग्जाम में जो भी वो Numericals यूज़ करते हैं वहाँ पर पाई की वैल्यू जनरली थ्री पॉइंट वन फोर टू ही यूज़ करते हैं। अच्छा, आर की वैल्यू का क्या करेंगे, तो ये जीरो पॉइंट वन है तो मैं इसे लिख लेता हूँ one into ten raise to minus one metre. तो सिंपल हो गया। अब इसका अगर स्क्वायर मुझे करना हो तो मैं डायरेक्टली क्या रख दूंगा, ten raise to minus two कर दूंगा, because ten raise to minus one का square ten raise to minus two होता है। अब हम इसे मल्टीप्लाई करना है तो देयरफॉर लिखेंगे D W is equal to, इसे मल्टीप्लाई करने के लिए सिंपली आपको क्या करना है, पहले तो थ्री पॉइंट वन फोर टू को आप आगे लिख लो, फिर आप देखो फोर टू ज़ा कितना होता है एट, और ये थर्टी गिवन है तो थर्टी इंटू एट कर लेते हैं और ये हो जाएगा ten raise to minus six. तो देयरफॉर आगे हम इसे सॉल्व करते हैं तो क्या हो जाएगा, देखो सबसे पहले तो थर्टी से इसको मल्टीप्लाई करना है तो थर्टी का जीरो आप ऐसे ही रख दो और फिर थ्री से इसे मल्टीप्लाई करो, ठीक है। तो थ्री टू ज़ा क्या हो जाएगा सिक्स, थ्री फोर ज़ा ट्वेल्व का टू, बैलेंस वन, थ्री वन ज़ा थ्री वन क्या हो जाएगा फोर, और थ्री थ्री ज़ा क्या हो जाएगा नाइन, और वन टू थ्री के बाद डॉट है तो डॉट लगा दो यहाँ पर, multiplied by eight into ten raise to minus six हो जाएगा। अच्छा, फोर पाई की वैल्यू ना ट्वेल्व पॉइंट फाइव सिक्स भी होती है, तो आप डायरेक्टली वैसे भी इसे सॉल्व कर सकते हो।
अब मैं एट से मल्टीप्लाई करता हूँ तो एट जीरो ज़ा जीरो, एट सिक्स ज़ा फोर्टी एट, बैलेंस फोर, एट टू ज़ा सिक्सटीन और four twenty, balance two, eight four ज़ा थर्टी टू और प्लस टू कितना हो जाएगा थर्टी फोर, बैलेंस आएगा थ्री, और एट नाइन ज़ा सेवेंटी टू और थ्री क्या हो जाएगा सेवेंटी फाइव। और हमें यहाँ पर थ्री के बाद डॉट यूज़ करना है, इंटू टेन रेज टू क्या हो जाएगा माइनस सिक्स हो जाएगा, ठीक है। तो देयरफॉर फाइनली अब हम इसके आंसर को क्या लिख सकते हैं, therefore you can write D W is equal to seven fifty four point zero eight into ten raise to minus six. तो देयरफॉर यहाँ पर अब इसका फाइनल आंसर हम लिख लेते हैं, that is D W is equal to seven point five four और जीरो पॉइंट एट को हटा दो आप, इंटू टेन रेज टू क्या हो जाएगा ये माइनस फोर हो जाएगा, ठीक है। यानी कि दो डिजिट हमने शिफ्ट किया तो दो पावर कम हो जाएंगे और इसका यूनिट लिख लेना है जूल। तो अगर हम बुक में देखेंगे तो वहाँ पर उन्होंने seven point five four into ten raise to minus three दिया है, ठीक है। तो शायद वहाँ पर कुछ पॉइंट का मिस्टेक हुआ है, ठीक है। तो इसे आप जब सॉल्व करोगे तो आप अच्छे से इसे कैलकुलेट करना, क्योंकि मेरे हिसाब से तो यही आंसर आ रहा है, ठीक है। तो बुक में हो सकता है कि वहाँ पर, तो क्वेश्चन में हो सकता है कि वहाँ पर कुछ डेसिमल वैल्यू आगे पीछे हो गई हो जिसकी वजह से पावर चेंज हो रहा है। नेक्स्ट हम क्वेश्चन नंबर अपना सिक्स देखते हैं। ये पर्टिकुलर क्वेश्चन एग्जाम 2019 में आया था, तो चलिए डिस्कस करते हैं। यानी कि जुलाई 2019 का क्वेश्चन है ये। और यहाँ पर क्या गिवन है, a rod of length four centimetre is movable on a rectangular frame of wire. तो यहाँ पर रॉड ऑफ लेंथ, तो रॉड का लेंथ दिया है which is equal to four centimetre. तो वापस से सबसे पहले तो हम इसे कन्वर्ट कर लेंगे, तो हो जाएगा four into ten raise to minus two metre हो जाएगा। और इसके बाद यहाँ पर क्या गिवन है, a film is formed in the frame. तो इसका ये कहने का मतलब है कि एक हमने रेक्टेंगुलर फ्रेम लिया और उस फ्रेम को डिप किया। कहाँ डिप किया हमने, सोप solution में डिप किया। जब सोप solution में डिप करके उसको बाहर निकाला तो उसमें एक लेयर बन गई, और जो लेयर बनी तो यहाँ पर आगे क्या बोला है क्वेश्चन में कि उस पर जो इनवर्ड फोर्स लग रहा था, तो F की वैल्यू यहाँ पर हमें गिवन है which is equal to three point two into ten raise to minus three newton, ठीक है। इतना इनवर्ड फोर्स लगेगा। Is applied to the rod for its equilibrium, find the surface tension of the liquid. तो सरफेस टेंशन हमें टी निकालना है। तो ये particular formula related to surface tension है, जहाँ पर आप सरफेस टेंशन का फॉर्मूला पढ़ते हो T is equal to F by L. But ये फॉर्मूला जो है ना, ये जनरल फॉर्मूला है, ठीक है, सरफेस टेंशन का। बट यहाँ पर ये जो पर्टिकुलर एप्लीकेशन हम जो देख रहे हैं रेक्टेंगुलर फ्रेम वाला, वहाँ पर आपको पता होगा कि जब हमने डेरिवेशन डिराइव किया था related to relation between surface energy and surface tension, तो जैसे ही फ्रेम में सोप फिल्म फॉर्म होती है तो उस फ्रेम के वायर में इनवर्ड डायरेक्शन में फोर्स लगता है और उस फोर्स को हम कहते हैं F is equal to two T L कहते हैं। क्या कहते हैं, टू टी एल।
तो देयरफॉर बस इसी फॉर्मूले का हमें यूज़ करना है। तो टी का value क्या हो जाएगा, T will be equal to F upon two L हो जाएगा, ठीक है। अब यहाँ पर इसकी value रख देते हैं, तो T is equal to F यहाँ पर कितना गिवन है, three point two into ten raise to minus three given है, अपॉन टू इंटू एल की value कितनी गिवन है, four into ten raise to minus two, तो ये हो जाएगा four into ten raise to minus two हो जाएगा। अब हम इसे थोड़ा और सॉल्व कर लेते हैं, तो मैं इसे लिखता हूँ टी इज इक्वल टू, और इसे मैं ऊपर क्या करता हूँ, इसे लिख देता हूँ thirty two into ten raise to minus four. तो मैंने एक डिजिट शिफ्ट किया तो माइनस फोर पावर हो गया, और ये हो जाएगा two into four into ten raise to minus two. अब इसे हम कट कर सकते हैं, तो फोर से कट करूँगा तो एट हो जाएगा, इसे कट करूँगा तो ये फोर हो जाएगा, राइट। तो देयरफॉर फाइनली सरफेस टेंशन का हमें यहाँ पर आंसर क्या मिलता है, दैट इज़ फोर इंटू, और देखो टेन रेस टू टू ऊपर जाएगा तो ten raise to plus two होगा, तो माइनस फोर और प्लस टू करेंगे तो ten raise to minus two, और यूनिट लिख लेंगे न्यूटन पर मीटर। तो यहाँ तक भी आपने लिखा तो ओके है, और अगर आप लिखना चाहते हो तो इसे ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो फोर भी लिख सकते हो, because ten raise to minus two का मतलब है कि दो डिजिट पीछे खिसकेगा, तो आंसर आ जाएगा zero point zero four newton पर मीटर। या इसकी कोई ज़रूरत नहीं है क्योंकि एग्जाम में तो नहीं पता होगा ना आपको कि आपको ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो फोर में आंसर लाना है कि four into ten raise to minus two रखना है, तो एज इट इज़ आप यहाँ पे रख सकते हो, ठीक है। तो दोनों तरीके से आप आंसर निकाल सकते हो। तो ये पर्टिकुलर क्वेश्चन काफ़ी इजी क्वेश्चन था, तो याद रखना है कि अगर फ्रेम से रिलेटेड कोई क्वेश्चन हो और वहाँ पर सरफेस टेंशन पूछा हो तो आपको यही फॉर्मूला यूज़ करना है, F is equal to two T L वाला। नेक्स्ट अब हम देखते हैं क्वेश्चन नंबर सेवन। ये भी पर्टिकुलर क्वेश्चन 2018 के जुलाई एग्जाम में पूछा गया था, और इस क्वेश्चन की भी अगर हम बात करें तो इट इज़ सिमिलर टू जो अभी हमने क्वेश्चन किया है, ठीक है। तो चलिए देखते हैं क्या गिवन है। और horizontal circular loop of wire of radius 0.02 metre. तो यहाँ पर बेसिकली रेक्टेंगुलर फ्रेम ना देके अब सर्कुलर लूप की बात की है, बस इतना ही चेंज किया है, ठीक है। और उसका रेडियस हमें गिवन है, कितना रेडियस दिया है 0.02 और यूनिट क्या है, मीटर है। Is lowered into a crude oil and a film is formed. The force due to surface tension of the liquid is 0.0113 Newton. और हमें यहाँ पर फोर्स की value दिया है जो कि है 0.0113 न्यूटन। तो देखो Numerical को टफ बनाने के लिए उसने ना जीरो पॉइंट में वैल्यूज़ दी है, लेकिन हम भी होशियार हैं, हम इसे क्या करेंगे, लिखेंगे two into ten raise to minus two लिख लेंगे सबसे पहले तो, ठीक है। कन्वर्ट कर लिया हमने, मतलब कि दो डिजिट को शिफ्ट किया तो दो पावर आ गए, और इसे भी थोड़ा हम सिंपल करेंगे, वन वन थ्री लिख लेंगे। कितने डिजिट शिफ्ट किया हमने, टोटल फोर, तो ये हो जाएगा ten raise to minus four newton. तो इस तरीके से आपको Numerical को आसान बनाना है, ठीक है।
आगे क्या बोला है, calculate the surface tension of the crude oil. तो हमें surface tension of crude oil T निकालना है, जबकि यहाँ पर उसने क्लियरली मेंशन किया है कि पाई की वैल्यू आपको 3.142 ही यूज़ करना है। तो एक बात आप जान लो कि अगर कभी क्वेश्चन में पाई की वैल्यू 3.142 यूज़ करने को बोले तो फिर आपको वही वैल्यू यूज़ करना है, और अगर नहीं बोले तो आप 3.14 भी यूज़ कर लोगे तो उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। तो वापस से देखो, अभी अभी मैंने आपको बताया था इनवर्ड फोर्स के लिए फॉर्मूला क्या यूज़ करना है, F is equal to क्या यूज़ करना है, टू टी एल यूज़ करना है, ठीक है। तो देयरफॉर सरफेस टेंशन का फॉर्मूला क्या हो जाएगा, T is equal to F upon two L. अब यहाँ पर प्रॉब्लम ये आती है कि भाई ये सर्कुलर लूप है ना, तो सर्कुलर लूप के लिए हम यहाँ पर क्या करेंगे, जो लेंथ होता है उसको क्या लिख सकते हैं, लेंथ को लिख सकते हैं टू पाई आर, ये तो आप जानते हो, ठीक है। अब इसकी फाइनल वैल्यू हम यहाँ पर पुटअप करते हैं, तो देयरफॉर ये हो जाएगा टी इज इक्वल टू, अच्छा एफ की वैल्यू क्या दिया था, one one three into ten raise to minus three given था, अपॉन में यहाँ पर क्या हो जाएगा two into two into pi की वैल्यू क्या है 3.142 और आर की जो वैल्यू गिवन है वो कितनी यहाँ पर गिवन है two into ten raise to minus two, तो यहाँ पर रख देते हैं two into ten raise to minus two, ठीक है, ओके। अब देखो हमें इस क्वेश्चन को सिंप्लीफाई करके सॉल्व करना है, तो कैसे सॉल्व करेंगे, तो सबसे पहले मैं इसको यहाँ पर लिखता हूँ T is equal to one one three into ten raise to minus three upon यहाँ पर ये लिखेंगे थ्री पॉइंट वन फोर टू और टू टू ज़ा फोर टू ज़ा एट से मल्टीप्लाई और ten raise to minus two ऊपर जाके बन जाएगा प्लस टू, ठीक है, ओके। नेक्स्ट स्टेप, अब नेक्स्ट स्टेप में हम क्या करने वाले हैं, देयरफॉर लिखेंगे T is equal to one one three into ten raise to minus one upon हमें यहाँ पर एट से इसे मल्टीप्लाई करना है, तो एट टू जा सिक्सटीन बैलेंस वन आ जाएगा, एट फोर जा thirty two plus one thirty three balance three, eight one जा एट थ्री कितना होगा इलेवन बैलेंस वन, एट थ्री जा ट्वेंटी फोर यानी ट्वेंटी फाइव हो जाएगा। सो देयरफॉर इसे आगे मैं लिखता हूँ टी इज इक्वल टू, अच्छा ten raise to minus one का मतलब है कि एक डिजिट ये ऊपर वाली वैल्यू शिफ्ट होगी, तो इसे इलेवन पॉइंट थ्री लिख लेते हैं, ठीक है। और इसको हम यहाँ पर लिख लेते हैं ट्वेंटी फाइव पॉइंट, तो इसे आप ट्वेंटी फाइव पॉइंट वन लिख लो या वन थ्री लिख लो, क्योंकि अल्टीमेटली आपको यहाँ पर log antilog का स्टेप अप्लाई करना पड़ेगा। तो टी इज इक्वल टू ये हो जाएगा one one three upon two fifty one हो जाएगा, ठीक है। अगर हम फोर्थ और फिफ्थ डिजिट को छोड़ भी देते हैं तो फिर हमें इसे इस तरीके से सॉल्व करना होगा। तो बेसिकली आपको यहाँ पर log antilog का स्टेप अप्लाई करना होगा, ठीक है। तो log antilog आप इसे अप्लाई करो, you will get the answer. आप चाहिए तो ट्वेंटी फाइव पॉइंट वन थ्री पूरी वैल्यू ले सकते हो, या तो आप ट्वेंटी फाइव पॉइंट वन भी लोगे तो चलेगा, लेकिन अगर आप log antilog अप्लाई कर ही रहे हो तो आप थ्री को भी कंसिडर कर लो, ठीक है। तो इसको पॉइंट यहाँ पर हम लगा देते हैं। तो आइदर इस वैल्यू से भी आप यूज़ कर सकते हो या तो ये वैल्यू से आप log antilog अप्लाई कर सकते हो। जब आप log antilog अप्लाई करोगे तो फाइनली आपको जो सरफेस टेंशन का आंसर मिलेगा, क्योंकि मैंने इसको डिवाइड करके देखा है तो इसका आंसर समथिंग ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो फोर फाइव में आंसर आ रहा है। बाकी डेसिमल में चेंजेस हो सकते हैं क्योंकि बुक में जो भी कैलकुलेशंस होते हैं या जो यहाँ पर जो Numerical में कैलकुलेशन गिवन होते हैं वो एज पर कैलकुलेटर होते हैं, और जो हम यूज़ करते हैं वो log टेबल बुक का यूज़ करते हैं, जिसकी वजह से पॉइंट डेसिमल में थोड़े से डिफरेंस हो सकते हैं, बट उससे आंसर में कोई गलत नहीं होता है, ठीक है। तो यहाँ पर log antilog मैं इसलिए नहीं स्टेप बता रहा हूँ, बीच बीच में तो मैं बताता भी रहता हूँ क्योंकि अननेसेसरी नहीं तो वीडियो बहुत ही ज़्यादा लेंदी हो जाती है और हमें मैक्सिमम क्वेश्चंस यहाँ पर कवर करने हैं, ठीक है। तो नेक्स्ट अब हम देखते हैं क्वेश्चन नंबर एट हमारा। तो ये पर्टिकुलर क्वेश्चन मार्च 2018 में पूछा गया था। तो चलिए देखते हैं क्या गिवन है इस क्वेश्चन में। यहाँ पर दिया है हमें calculate the work done in increasing the radius of a soap bubble. तो हमें यहाँ पर वर्क डन कैलकुलेट करना है और याद रखना है कि सोप बबल का केस है ये। In air from one centimetre to two centimetre. तो कहने का मतलब है कि सोप बबल का रेडियस एक सेंटीमीटर से दो सेंटीमीटर इंक्रीज करने के लिए कितना वर्क डन करना पड़ेगा, ये हमें कैलकुलेट करना है। तो इनिशियल रेडियस हमें गिवन है, इसकी वैल्यू है वन सेंटीमीटर, और जो फाइनल रेडियस हमें गिवन है इसकी वैल्यू है टू सेंटीमीटर। आई बात समझ में? ओके। और आगे क्या बोला है, the surface tension of the soap solution is thirty dyne per centimetre. तो सरफेस टेंशन टी की वैल्यू गिवन है थर्टी डाइन पर सेंटीमीटर। तो एक अच्छी बात यह है कि सारी के सारे वैल्यूज़ यहाँ पर सी जी एस फॉर्म में है, तो यहाँ पर हमें किसी को कुछ कन्वर्ट करने की ज़रूरत नहीं है। अब स्टार्टिंग में याद करो मैंने आपको फॉर्मूला बताया था कि अगर हमें वर्क डन कैलकुलेट करना हो और दो रेडियस गिवन होंगे तो फॉर्मूला क्या यूज़ करना है। साथ में यहाँ पर सोप वर्ड यूज़ किया तो आगे लिखेंगे टू टी इंटू फॉर्मूला मैंने बताया था फोर पाई आर टू का स्क्वायर माइनस आर वन का स्क्वायर, बस सिंपल है। तो इसे सॉल्व कर लेते हैं। तो D W is equal to T की वैल्यू कितनी है थर्टी, राइट, और फोर इंटू पाई की वैल्यू क्या यूज़ कर लेते हैं थ्री पॉइंट वन फोर या three point one four two use कर लो क्योंकि यहाँ पर बोला है थ्री पॉइंट वन फोर टू, ठीक है। और are to का वैल्यू क्या हो जाएगा फोर हो जाएगा, टू का स्क्वायर माइनस वन होगा तो ये थ्री हो जाएगा, ठीक है। Next step, therefore D W is equal to two into thirty करेंगे तो sixty into four into three point one four two into क्या हो जाएगा थ्री हो जाएगा। अब आप इसे मल्टीप्लाई कर लो तो ये हो जाएगा D W is equal to three point one four two को मैं आगे लिख देता हूँ, ऐसे ही करने का लास्ट में, ठीक है, जो डिफिकल्ट वैल्यू इसको आगे लिख दो। और यहाँ पर हम लिख देते हैं इसको सिक्सटी और यहाँ पर थ्री फोर जा क्या होता है ट्वेल्व, क्या होता है थ्री फोर जा ट्वेल्व। अब आपको मैं एक सिंपल तरीका बताता हूँ। वैसे तो आप सिक्सटी को ट्वेल्व से मल्टीप्लाई करके थ्री पॉइंट वन फोर टू से भी मल्टीप्लाई कर सकते हो। उससे भी आसान तरीका ये है कि आप पहले क्या करो, कि 60 को 3.142 से मल्टीप्लाई करो। इसके लिए आपको क्या करना है, पहले ज़ीरो को तो एज इट इज़ रख देना है और फिर सिक्स से इस value को मल्टीप्लाई करना है। तो सिक्स टू जा ट्वेल्व, तो टू बैलेंस वन, सिक्स फोर जा twenty four, one twenty five, balance क्या आएगा टू, सिक्स वन जा सिक्स टू हो जाएगा एट, और सिक्स थ्री जा कितना होता है एटीन। और फिर यहाँ पर आप क्या करोगे, अच्छा पॉइंट का यहाँ पर देखो, ये पॉइंट को समझना बहुत ज़रूरी है क्योंकि कई बार यहाँ पर हमसे गलती हो जाती है पॉइंट में। तो वापस से यहाँ पर क्या आया था, सिक्स थ्री ज़ा एटीन आया था, तो पहले एटीन लिख लेते हैं और वन टू थ्री के बाद डॉट, तो यहाँ पे डॉट आएगा, इंटू क्या हो जाएगा ट्वेल्व हो जाएगा, ठीक है। Therefore finally D W is equal to twelve से मल्टीप्लाई करेंगे, ट्वेल्व ज़ीरो ज़ा ज़ीरो, ट्वेल्व टू ज़ा कितना होता है ट्वेंटी फोर, बैलेंस टू, ट्वेल्व फाइव ज़ा सिक्सटी और टू क्या हो जाएगा sixty two, balance six, right. Twelve eight ज़ा कितना होता है, ट्वेल्व एट ज़ा is ninety six, ninety six plus six करेंगे तो वन हंड्रेड टू, बैलेंस टेन, और वापस से ट्वेल्व एट ज़ा ninety six plus ten one hundred six, balance ten, तो ट्वेल्व वन ज़ा ट्वेल्व प्लस टेन कितना हो जाएगा, that will be twenty two हो जाएगा, ठीक है। उसके बाद तीन डिजिट के बाद आप डॉट लगा दो, तो therefore finally you will get D W is equal to two two six two point two four और इसका एस आई यूनिट हो, सी जी एस यूनिट हो जाएगा अर्ग, बिकॉज सारी की सारी value किस फॉर्म में दिया है, सी जी एस फॉर्म में। तो इस तरीके से आपको इसका आंसर कैलकुलेट करना है, ठीक है। तो देखो हमें जब Numerical सॉल्व करते हैं तो अगर आप देखोगे तो वहाँ पर उन्होंने देखो क्या दिया है value two two six two erg दिया है, जबकि हमारा आंसर क्या आ रहा है two two six two point two four erg, तो हमारा आंसर और भी ज़्यादा एक्यूरेट माना जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट अब हम देखते हैं क्वेश्चन नंबर नाइन, और ये पर्टिकुलर क्वेश्चन जुलाई 2017 के एग्जाम में पूछा गया था। तो चलिए डिस्कस करते हैं यहाँ पर क्या गिवन है। Two soap bubble having radii in the ratio of four is to three, तो रेडियाई का रेशियो मतलब R one by R two की value दिया है which is four by three given है। और क्या पूछा है, what is the ratio of the work done to blow these bubbles. तो वर्क डन का रेशियो पूछा है, तो वर्क डन का रेशियो पूछा मतलब D W one upon D W two का रेशियो पूछा है, और इसके बारे में ऑलरेडी आपको पहले बता चुका हूँ, तो शायद आपको यहाँ पर इसे सॉल्व करने में बहुत आसानी आ जाएगी। सीधा आप फॉर्मूला रखो D W one upon D W two is equal to R one का स्क्वायर अपॉन आर टू का स्क्वायर। तो therefore finally you will get the answer D W one upon D W two is equal to R one upon R two the whole square होता है। तो सीधा इसको टू, तो इसको पहले ऐसा लिख लेते हैं, चलो हम four by three the whole square. तो final answer you will get D W one upon D W two is equal to, ये हो जाएगा सिक्सटीन अपॉन नाइन, ठीक है। तो देयरफॉर अगर आप इसे रेशियो के फॉर्म में लिखोगे तो D W one upon D W two is equal to sixteen is to nine. तो इस तरीके से हमें इसका आंसर बड़ी आसानी से मिल गया। तो अगर आप देखोगे तो अभी तक इतने टफ Numericals नहीं पूछे जा चुके हैं इस पर्टिकुलर टॉपिक से।
तो समवॉट इजी फॉर्मूला बेस्ड है और आपने देखा होगा कि एक फॉर्मूले का यूज़ बहुत ज़्यादा किया गया है, that is relation between surface energy and surface tension वाले कॉन्सेप्ट का। नेक्स्ट अब हम देखते हैं क्वेश्चन नंबर अपना टेन है, जो बेसिकली मार्च 2017 में यह क्वेश्चन पूछा गया था। तो चलिए डिस्कस करते हैं क्या गिवन है। The total energy of free surface of liquid drop is two N times. तो यहाँ पर हमें बोला है टोटल एनर्जी मतलब डी डब्ल्यू जो है वो कितना है, two pi times, sorry two pi times of the surface tension, यानी कि total surface energy is two pi T दिया है अपने को, ठीक है। आगे क्या बोला है, calculate the diameter of the drop. हमें डायमीटर ऑफ द ड्रॉप निकालना है। आप जानते हो diameter is nothing but two times of radius, ठीक है। तो अगर हम रेडियस कैलकुलेट कर लें तो हमें डायमीटर मिल जाएगा। तो चलो इसी इक्वेशन का हम आगे यूज़ करने वाले हैं। तो देयरफॉर हमें पता है डी डब्ल्यू का फॉर्मूला क्या होता है। तो डी डब्ल्यू का फॉर्मूला यहाँ पर, अच्छा सबसे पहले तो आपको चेक करना है कि यहाँ पर कहीं पर सोप वर्ड तो नहीं यूज़ किया है, तो सोप नहीं लिक्विड दिया है। तो इसका हम आंसर जानते हैं, ये होता है T into four pi R square. Since question में एक ही रेडियस है तो फॉर्मूला यूज़ करेंगे T into four pi R square. अब डी डब्ल्यू की वैल्यू ऑलरेडी यहाँ पर हमें गिवन है, कितना दिया है, टू पाई इंटू टी दिया है, और ये हो जाएगा T into four pi R का स्क्वायर, ठीक है। अब यहाँ से देखो टी से टी कैंसिल, पाई से पाई कैंसिल, तो यहाँ पर क्या हो जाएगा two by four is equal to R का स्क्वायर। तो बेसिकली यहाँ पर क्या बचेगा, ये बचेगा one by two is equal to R का स्क्वायर, ठीक है। तो आर की वैल्यू आप क्या लिखोगे, वन अपॉन रूट टू, क्या हो जाएगा आर की value one upon root two. तो देयरफॉर डायमीटर निकालना था ना, अब डायमीटर क्या होता है, टू टाइम्स ऑफ रेडियस। तो देयरफॉर आगे आप इसे क्या लिखोगे, D is equal to two into R की वैल्यू क्या होती है, वन बाई रूट टू, ठीक है। तो इसको सॉल्व करने के दो तरीके हैं, आप रूट टू की value one point four one four करके टू से डिवाइड कर सकते हो तो भी आंसर आ जाएगा, या इसे और सिंप्लीफाई कर लेते हैं हम। इसे मैं क्या करता हूँ, रूट टू से मल्टीप्लाई करता हूँ और रूट टू से इस इक्वेशन को डिवाइड करता हूँ, यानी root two into root two. तो मैंने कुछ किया नहीं है अलग, खाली क्या किया है रूट टू से मल्टीप्लाई और रूट टू से डिवाइड, क्योंकि आप जानते हो कि root two into root two की वैल्यू क्या बन जाएगी, टू बन जाएगी। क्या बनेगी, टू बनेगी, ठीक है। तो अपॉन में टू हो जाएगा और टू से टू कैंसिल हो गया, तो therefore finally you get the value D W is equal to that is root two. तो therefore D W is equal to one point four one four, क्योंकि रूट टू की वैल्यू क्या होती है वन पॉइंट फोर वन फोर, ये आप याद कर लेना, ठीक है। तो इस तरीके से हमें डायमीटर मिल गया। अच्छा, इसका यूनिट क्या यूज़ करेंगे हम, तो यहाँ पर क्लियरली बोला था कि assume all the terms are in S I unit, और एस आई यूनिट क्या होता है, मीटर। तो रूट थ्री की वैल्यू और रूट टू की वैल्यू आप याद रखो, कई बार काम में आ जाती है। रूट टू की वैल्यू one point four one four और रूट थ्री की value one point seven three two.
तो चलिए देखते हैं next question, that is our question number 11। और ये पर्टिकुलर क्वेश्चन आया था 2016 के जुलाई बोर्ड एग्जाम में पूछा गया था। तो यहाँ पर क्या गिवन है देखो, the total surface energy of a liquid drop is pi root two times the surface tension of the liquid. यानी यहाँ पर क्या बोला है कि total surface energy of a liquid drop, तो total surface energy of a liquid drop यानी डी डब्ल्यू, और इसकी वैल्यू कितना दिया है pi root two times the surface tension. तो जैसे अभी अभी हमने ये क्वेश्चन सॉल्व किया है क्वेश्चन नंबर 10, ठीक उसी तरीके से ये भी क्वेश्चन है। वहाँ पर पाई टू वैल्यू दिया था यानी टू पाई वैल्यू दिया था, और यहाँ पर पाई रूट टू दिया है, बस इतना ही चेंज है। आगे यहाँ पर क्या बोला है, calculate the diameter of the drop, और वापस हमें क्या करना है, डायमीटर को कैलकुलेट करना है। तो हमें पता है कि डायमीटर निकालने के लिए हमें क्या निकालना होगा, रेडियस, और जैसे हमें रेडियस मिल जाएगा तो उसकी वैल्यू को डबल कर देंगे तो हमें क्या मिल जाएगा, डायमीटर मिल जाएगा। अब हम क्या करेंगे, सिंपली सरफेस एनर्जी का फॉर्मूला यूज़ कर लेते हैं, जो कि है D W is equal to क्या होता है फॉर्मूला। अब यहाँ पर देखो क्या सोप वर्ड का वर्ड यूज़ किया है, क्या यहाँ पर सोप वर्ड नहीं यूज़ किया, ठीक है, लिक्विड ड्रॉप किया है। तो यहाँ पर हम इसे लिखेंगे T into four pi R square. तो ऑलरेडी ये सब मैं बता चुका हूँ पहले भी आपको कि अगर एक ही रेडियस गिवन होगा तो ये फॉर्मूला आपको यूज़ करना है। देखो डी डब्ल्यू की वैल्यू ऑलरेडी हमें गिवन है तो यहाँ पर लिख लेते हैं, डी डब्ल्यू की जगह पर आएगा pi root two into T is equal to T into four pi और ये हो जाएगा आर का स्क्वायर। तो देखो टी से टी कैंसिल हो जाएगा, पाई से पाई कैंसिल हो जाएगा, तो therefore you can write root two upon four is equal to R square, ठीक है। नेक्स्ट स्टेप में अब इसे हम क्या करने वाले हैं, सबसे पहले तो आप इसे ऐसा लिख लो, R square is equal to ये हो जाएगा root two upon four, done. हमने क्या किया, सिर्फ इंटरचेंज कर दिया, इधर से उधर कर दिया। तो अब हम नेक्स्ट स्टेप में देखो यहाँ पर क्या करने वाले हैं, इसको लिखते हैं R square is equal to root two की वैल्यू होती है one point four one four upon यहाँ पर क्या हो जाएगा, फोर हो जाएगा, ठीक है। अब यहाँ पर हमें सबसे पहले क्या करने वाले हैं कि फोर से इस वैल्यू को डिवाइड कर देते हैं, तो देयरफॉर आर स्क्वायर की वैल्यू क्या हो जाएगी, देखो अब आप फोर से इसे डिवाइड करो तो पहले तो जीरो पॉइंट आ जाएगा, फोर थ्री ज़ा ट्वेल्व, राइट। तो इस तरीके से आप डिवाइड करोगे तो थ्री फाइव और थ्री फाइव, यस, ये वैल्यू आपको यहाँ पर मिल जाएगी, ठीक है। अब यहाँ पर हमें निकालना तो आर है ना, तो जैसे आर निकालना होगा तो इसे हम रूट में लिख लेंगे, तो ये रूट ऑफ क्या हो जाएगा zero point three five three five, तो ये वैल्यू रूट के अंदर आ गई। तो देयरफॉर देखो अब आर की वैल्यू के लिए हमें रूट निकालना होगा, तो पहले हम यहाँ पर इसको थोड़ा सा मॉडिफाई कर लेते हैं, क्योंकि अगर आप स्क्वायर रूट देखोगे लॉक टेबल बुक में तो 1.1 से लेकर 9.9 तक और 10 से लेकर 99 तक ही मिलता है, यानी एक डिजिट में वैल्यू हो उसके बाद डॉट हो, या तो दो डिजिट के बाद डॉट हो, तभी आप उसका स्क्वायर रूट निकाल सकते हो। तो सबसे पहले मैं इसी इस तरीके से लिख देता हूँ 35.35 और पावर जो है बेसिकली क्या आ जाएगा ten raise to minus two, क्योंकि मैंने दो डिजिट शिफ्ट किया है तो पावर कितना आएगा माइनस टू।
और जो पावर है ये हमारा बाहर आ जाएगा, तो इसे हम बोलेंगे ten raise to minus one. तो देयरफॉर फाइनली जब आप इसकी वैल्यू देखते हो तो आपकी इसकी वैल्यू मिलेगी something five point nine four six into ten raise to minus one. तो थर्टी फाइव में थ्री का फाइव देखना है। अब ये बहुत लॉजिकल है, आप समझ भी सकते हो कि अगर इसकी वैल्यू थर्टी सिक्स होती तो डायरेक्टली आंसर सिक्स आ जाता। तो यहाँ पर क्या मिला अपने को फाइव पॉइंट नाइन। अब हम चाहें तो इसको थोड़ा शिफ्ट भी कर सकते हैं और इसको लिख सकते हैं zero point five nine four six, right. तो देयरफॉर अब डायमीटर हम निकाल सकते हैं। तो देयरफॉर डायमीटर क्या निकाला था हमने, टू टाइम्स ऑफ रेडियस। तो therefore D is equal to, पहले आर की वैल्यू लिख देते हैं zero five nine four six multiplied by two. अब सिंपली इसे आपको टू से मल्टीप्लाई कर लेना है। तो डी इज इक्वल टू, यहाँ पर इसे मल्टीप्लाई करोगे तो टू सिक्स ज़ा ट्वेल्व, वन टू फोर ज़ा एट, वन क्या हो जाएगा नाइन, टू नाइन ज़ा एटीन, वन टू फाइव ज़ा टेन, वन इलेवन हो जाएगा, ठीक है। और वन टू थ्री फोर के बाद डॉट लगा देंगे। ये हमें इसका क्या मिल गया, आंसर मिल गया। तो इस पर्टिकुलर क्वेश्चन में बस थोड़ा सा कैलकुलेशन था एज कंपेयर टू जो क्वेश्चन नंबर हमने टेन सॉल्व किया था, बाकी कोई डिफरेंस नहीं है। वहाँ पर वैल्यू में डी डब्ल्यू की वैल्यू टू पाई दिया था, यहाँ पर पाई रूट टू दिया है, ठीक है। तो इस पर्टिकुलर क्वेश्चन को हमें इस तरीके से सॉल्व करना है। नेक्स्ट हम देखते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व। ये भी बेसिकली सिमिलर टाइप का क्वेश्चन है, तो मैं चाहूँगा कि आप पॉज करके पहले इसे सॉल्व करो और नहीं आया तो फिर वापस से आप इसे देख लो। ये पर्टिकुलर क्वेश्चन एग्जाम टू थाउजेंड सिक्सटीन में फरवरी में पूछा गया था। तो यहाँ पर क्या गिवन है, the energy of the free surface of liquid drop is five pi times the surface tension. यानी यहाँ पर भी वही काम है, खाली यहाँ पर टू पाई की जगह पर अब क्या वैल्यू दिया है फाइव पाई, तो फाइव पाई लिख लेते हैं ऑफ द सरफेस टेंशन, यानी कि total surface energy is five pi times the surface tension. और आगे क्या बोला है, find the diameter of the drop in C G S system. तो याद रखना है जो भी आप डायमीटर निकालोगे उसको यूनिट जो आप प्लेस करोगे वो किस फॉर्म में होना चाहिए, सी जी एस फॉर्म में। तो वापस वही कहानी है कि डायमीटर निकालने के लिए हमें क्या करना पड़ेगा, फॉर्मूला यूज़ करना पड़ेगा टू टाइम्स ऑफ रेडियस। तो अल्टीमेटली हमें क्या कैलकुलेट करना है, रेडियस। तो वापस से यहाँ पर वही फॉर्मूला यूज़ करना है, D W is equal to T into four pi R square, ठीक है। और एक बार आपको चेक ये करना है कि वहाँ पर कहीं सोप वर्ड तो यूज़ नहीं किया है, यस नहीं किया है, लिक्विड दिया है, तो कोई प्रॉब्लम नहीं है। आगे से सॉल्व करते हैं। डी डब्ल्यू की जगह पर आप रखोगे five pi into T is equal to T into four pi R का स्क्वायर। पाई से पाई कैंसल, टी से T cancel, therefore five by four is equal to हो जाएगा आर का स्क्वायर, ठीक है। देयरफॉर इसे थोड़ा रीअरेंज करके मैं लिखता हूँ R square is equal to five by four. तो जैसे मैं यहाँ पर देयरफॉर आर लिखूंगा तो इसका मतलब ये पूरी वैल्यू किसके अंदर आ जाएगी, रूट के अंदर, तो ये फाइव बाई फोर हो जाएगा। और आपको पता है कि फोर जब रूट से बाहर निकलेगा तो टू हो जाएगा, तो मैं इसे लिखता हूँ फाइव अपॉन रूट टू, ठीक है।
अब आर की वैल्यू तो मुझे मिल गई, अब मुझे क्या निकालना है, डायमीटर। तो देयरफॉर डायमीटर की वैल्यू क्या हो जाएगी, टू टाइम्स ऑफ रेडियस। समझा मैंने आर की वैल्यू को डेसिमल में क्यों नहीं अभी तक निकाला, क्योंकि मुझे दिख रहा है कि टू से ये वैल्यू कैंसिल हो जाएगी। तो d is equal to two into R की वैल्यू क्या है, रूट फाइव बाई टू, तो टू से टू कैंसिल। वापस से आपको log टेबल बुक में जाना है और डायरेक्टली देखना है रूट फाइव पॉइंट जीरो में ज़ीरो वैल्यू, ठीक है। अब आप जानते हो कि अगर इसका आंसर फोर होता तो आंसर टू आ जाता, और ये रूट फाइव है तो टू पॉइंट में आंसर आएगा, तो इसका आंसर आता है two point two three six centimetre, ठीक है। तो स्क्वायर रूट आपको देखना आना चाहिए, नहीं आता है तो आप चैनल की playlist में जाके देखो, आपको वहाँ पर उसकी वीडियो मिल जाएगी, तो आप सीख लो कि किस तरीके से स्क्वायर रूट निकाला जाता है। और याद रखना है कि यहाँ पर यूनिट मीटर नहीं लिखना है, बल्कि क्या लिखना है, सेंटीमीटर लिखना है। नेक्स्ट हम देखते हैं क्वेश्चन नंबर थर्टीन, और ये पर्टिकुलर क्वेश्चन अक्टूबर 2015 के एग्जाम में पूछा गया था। तो चलिए देखते हैं क्या गिवन है। A rain drop of diameter four millimetre. तो यहाँ पर क्लियरली बोला है कि एक रेन ड्रॉप है और उसका जो डायमीटर गिवन है वो कितना दिया है, फोर मिलीमीटर। तो इसे हम सबसे पहले क्या करेंगे कि मिलीमीटर से मीटर में कन्वर्ट करेंगे, तो मल्टीप्लाई करेंगे with ten raise to minus three और ये क्या हो जाएगा, मीटर। और आपको पता है कि आगे चल के हमें रेडियस भी निकालना पड़ सकता है, तो देयरफॉर रेडियस आप जानते हो क्या होता है, डी बाई टू, डायमीटर का हाफ। तो इसे हम लिख लेते हैं two into ten raise to minus three metre. Done. आगे क्वेश्चन में क्या बोला है, calculate the pressure inside the rain drop. Pressure inside the rain drop क्या होता है, पी आई। जैसे मान लो ये हमारे पास कोई रेन ड्रॉप है, तो अंदर प्रेशर क्या होगा, पी आई, बाहर प्रेशर क्या होता है, पी नॉट. और आप जानते हो कि inside pressure is always greater than outside pressure. तो यहाँ पर हमें इनसाइड प्रेशर कैलकुलेट करने को बोल रहा है, जबकि क्वेश्चन में यहाँ पर सरफेस टेंशन की वैल्यू गिवन है और इसकी जो वैल्यू यहाँ पर गिवन है that is zero point zero seven two newton per metre, जिसे हम थोड़ा सिंप्लीफाई करके लिखेंगे seventy two into ten raise to minus three newton per metre, क्योंकि डिजिट को शिफ्ट करने से ना वैल्यूज़ आसान हो जाती हैं। और यहाँ पर ब्रैकेट में बोला है कि आप एटमॉस्फेरिक प्रेशर की जो वैल्यू है वो one point zero one three into ten raise to five use कर सकते हो, ठीक है। तो ये डायरेक्टली मैं यहाँ पर वैल्यू रख दूंगा। अब बात आती है कि फॉर्मूला क्या लगेगा। तो inside pressure minus outside pressure वाला फॉर्मूला है ना हमारे पास, that is called excess pressure, P I minus P naught is equal to क्या होता है, टू टी अपॉन आर। बस यहाँ पर आपको ये देखना है कि कहीं पर सोप वर्ड तो नहीं यूज़ किया है, क्योंकि सोप के लिए क्या फॉर्मूला होता है, फोर टी अपॉन आर, बाकी लिक्विड के केस में क्या है, टू टी अपॉन आर। तो अब यहाँ पर हम सिंपली क्या करेंगे, P I is equal to इसे लिखेंगे टू टी अपॉन आर, और इधर आके ये क्या हो जाएगा, पी नॉट. यहाँ पर पी नॉट का मतलब क्या है, एटमॉस्फेरिक प्रेशर, ठीक है। तो देयरफॉर पी आई की वैल्यू क्या हो जाएगी, अब यहाँ पर सबसे पहले तो हम टू रखते हैं, टू अब यहाँ पर सबसे पहले हम टू रखते हैं, टी की वैल्यू जो गिवन है that is seventy two into ten raise to minus three है, राइट। और अपॉन आर की वैल्यू हमने ऑलरेडी निकाल ली थी, कितनी थी आर की value, two into ten raise to minus three, तो ये हो जाएगा two into ten raise to minus three plus P naught. तो पी नॉट की जो वैल्यू होती है वो कितनी गिवन है, one point zero one three into ten raise to five, उसमें क्वेश्चन में गिवन है तो यही वैल्यू यूज़ करना है, क्योंकि इसकी नॉर्मल वैल्यू हम one into ten raise to five भी लेते हैं, बट सिंस क्वेश्चन में दिया है तो हम यही वैल्यू कंसिडर करेंगे। तो देयरफॉर इसको आगे सॉल्व करते हैं, तो P I is equal to, अब देखो टू से two cancel, ten raise to minus three, ten raise to minus three cancel, तो बचेगी क्या value, seventy two plus one point zero one three into ten raise to five. अब यहाँ पर बहुत सारे स्टूडेंट कंफ्यूज हो सकते हैं और वो सीधा क्या करेंगे, one point zero one three plus seventy two कर देंगे, जो कि एक गलत आंसर हो जाएगा। तो जब ऐसा कोई सिचुएशन होता है जहाँ पर बीच में दो वैल्यू के प्लस या माइनस हो और उनमें पावर लगा हो, तो जब तक दोनों का पावर सेम नहीं होगा तब तक आप उसे ऐड या सब्ट्रैक्ट नहीं कर सकते हो। तो इसके लिए क्या तरीका है, तो सबसे पहले हमें पावर को कॉमन बनाना पड़ेगा। तो मैं यहाँ पर इसे लिखता हूँ, ये जो मेरी सेवेंटी टू वाली वैल्यू है ना, इसको ऐसा लिख लेता हूँ zero point zero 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 seven two, मतलब इस वैल्यू को मैंने फाइव डिजिट पीछे खिसका दिया, तो पावर क्या आ जाएगा, ten raise to plus five. याद रखना है जब बड़े से छोटा वैल्यू करते हैं तो पावर पॉजिटिव होता है। प्लस यहाँ पर क्या है, one point zero one three into ten raise to five है, ठीक है। अब अगर आप देखोगे ध्यान से तो आपको समझ में आ रहा है कि पावर दोनों में सेम है, तो अब हम इसे ऐड कर लेंगे, लेकिन उसके लिए हमें पहले पावर को कॉमन बाहर निकालना होगा। तो zero point zero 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 seven two plus one point zero one three और ये पावर क्या हो जाएगा, टेन रेज टू फाइव हो जाएगा, ठीक है। अब नेक्स्ट स्टेप में हमें क्या करना है, इसमें लिखना है P I is equal to, अब इसे ऐड कर लो यार, ऐड करोगे तो क्या आएगा, देखो सबसे पहले तो यहाँ पर आप लिख लोगे सेवन टू और फिर हो जाएगा वन थ्री ज़ीरो पॉइंट वन आ जाएगा, ठीक है। तो ये वैल्यू आ जाएगी into ten raise to five और इसका यूनिट होता है न्यूटन पर मीटर स्क्वायर, या सिंपली आप चाहिए तो पास्कल भी लिख सकते हो, कोई प्रॉब्लम नहीं है, बिकॉज प्रेशर के दो यूनिट फॉलो करते हैं हम, एक है न्यूटन पर मीटर स्क्वायर और दूसरा है पास्कल। नेक्स्ट क्वेश्चन अब हम देखते हैं जो कि है बेसिकली क्वेश्चन नंबर फोर्टीन, और ये पर्टिकुलर क्वेश्चन अक्टूबर टू थाउजेंड फोर्टीन में पूछा गया था। तो चलिए डिस्कस करते हैं क्या गिवन है। Water rises to a height of three point two centimetre in a glass capillary tube. तो बेसिकली कैपिलरी ट्यूब की यहाँ पर बात हो रही है, और जैसे कि हम जानते हैं कि जब भी किसी कैपिलरी ट्यूब को हम लिक्विड में डिप करेंगे तो उसमें लिक्विड लेवल राइज भी करता है और फॉल भी करता है, लेकिन अगर आपका लिक्विड वाटर है तो उसमें लिक्विड लेवल राइज करेगा। तो यहाँ पर सबसे पहले हमें हाइट दिया है, राइजिंग हाइट दिया है, तो मान लेते हैं एच वन की वैल्यू है और इसकी वैल्यू गिवन है थ्री पॉइंट टू सेंटीमीटर, ठीक है।
आगे क्या बोला है, find the height to which the same water rises. तो वापस से हाइट पूछा, मतलब हमें क्या निकालने को बोल रहा है, एच टू निकालने को बोल रहा है। Will rise in another capillary tube having half area of cross section. तो इस क्वेश्चन को वापस एक बार पढ़ लेते हैं। पहले क्या दिया है, water rises to height of 3.2 centimetre in a glass capillary tube, find the height which the same water will rise in another glass capillary having half area of cross section. मतलब उसने बोला है कि जो ए टू है वो कितना है, हाफ ऑफ ए वन है, यानी कि ए वन बाई टू है। ये हमारे पास गिवन कंडीशन है। तो अब अगर हम फॉर्मूले की बात करें तो आपको ये फॉर्मूला याद रखना है इसका कैपिलरी ट्यूब से related, H one R one is equal to H two R two. इसका जो जनरल फॉर्मूला होता है वो ये होता है H is equal to two T cos theta upon R rho g होता है, ठीक है। तो यहाँ पर बाकी सारी वैल्यू कांस्टेंट अगर हम प्रूव कर दें तो H is inversely proportional to R हो जाता है और देयरफॉर आप लिख सकते हो H R is equal to constant, ठीक है। तो इन जनरल जब आप कंपैरिजन करते हो तो आप लिख सकते हो H one R one is equal to H two R two. तो इस तरीके से फॉर्मूला यहाँ पर लिखा जाता है। लेकिन अब प्रॉब्लम यह है कि हमें आर वन आर टू नहीं गिवन है, बल्कि क्या गिवन है, A two is equal to A one by two दिया है। तो अब इसे हमें थोड़ा सा सिंप्लीफाई करना और कैसे सॉल्व करना है देखो। तो ये जो हमारा फॉर्मूला है, इस फॉर्मूले को हमें इंप्लीमेंट करने के लिए सबसे पहले आर वन और आर टू की वैल्यू की ज़रूरत पड़ेगी, ठीक है। तो यहाँ पर हम क्या करने वाले हैं, ध्यान से सुनो। जो A two is equal to A one by two दिया है, तो आप जानते हो इस फॉर्मूले को पहले हम सॉल्व करेंगे। तो ए टू क्या होता है, पाई आर टू का square is equal to A one की वैल्यू क्या आ जाएगी, पाई आर वन का स्क्वायर। भाई एरिया का फॉर्मूला यही होता है, ठीक है, अपॉन टू। तो पाई से पाई क्या हो गया, कैंसल। तो आर टू की जो वैल्यू है वो आपको कितनी मिली, आर टू की वैल्यू मिलती है R one by root two मिल गई। बस आपको यही वैल्यू को आपको इस इक्वेशन में यहाँ पर पुटअप कर देना है, ठीक है। तो देयरफॉर सबसे पहले आप यहाँ पर क्या लिखने वाले हो, एच वन और आर वन को आर वन लिखो, इधर इज इक्वल टू क्या होगा एच टू, और जो आर टू की वैल्यू है अब उसकी जगह पर आप क्या रखोगे, R one by root two रख दोगे, ठीक है। तो आर वन आर वन तो कैंसिल हो गया, हमें निकालना क्या है एच टू, तो हम इसको करेंगे क्रॉस मल्टीप्लिकेशन। तो जब आप क्रॉस मल्टीप्लिकेशन करोगे तो you will get H two is equal to root two times of H one, है ना, क्या जाएगा H two is equal to root two times of H one. तो therefore H two is equal to root two की वैल्यू हम जानते हैं कितनी है, वन पॉइंट फोर वन फोर होती है, और एच वन की वैल्यू हमें गिवन है थ्री पॉइंट टू। तो अब यहाँ पर आपको करना क्या है कि थर्टी टू से वन पॉइंट फोर वन फोर को यहाँ पर मल्टीप्लाई कर लेना है। तो बहुत सिंपल है, आप इसे मल्टीप्लाई कर लोगे तो इसका आंसर जो लास्ट में आएगा that will be four point five two five centimetre, ठीक है। तो ये फाइनल आंसर हमें यहाँ पर मिल जाने वाला है।
तो इस तरीके से हमें ये पर्टिकुलर क्वेश्चन को यहाँ पर सॉल्व करना है। तो इस तरीके से ऑलमोस्ट हमने सारे ही Numericals इस Chapter से कवर अप कर लिए हैं जो बेसिकली बोर्ड एग्जाम में पूछे गए थे। और यहाँ पर एक और क्वेश्चन है जो बेसिकली मैं आपको एक्सप्लेन कर देता हूँ, इससे आप इसे सॉल्व कर लेना। तो ये पर्टिकुलर क्वेश्चन जो है ये 2014 में ही फरवरी के एग्जाम में पूछा गया था। तो बेसिकली ये हमारा फिफ्टींथ क्वेश्चन हो जाएगा, राइट। तो इसको मैं जस्ट एक्सप्लेन कर देता हूँ, गिवन वैल्यूज़ बता देता हूँ, तो आप इसे सॉल्व कर लेना। क्या दिया है, calculate the density of the paraffin oil, calculate the density of the paraffin oil of diameter 0.25 millimetre. तो डेंसिटी मतलब यहाँ पर हमें रो कैलकुलेट करना है, क्योंकि डेंसिटी को रो से डिनोट करते हैं, और जो डायमीटर हमें यहाँ पर गिवन है इसकी वैल्यू है 0.25 मिलीमीटर। कितना दिया है, 0.25 millimetre. Is dipped in paraffin oil of surface tension, जबकि यहाँ पर हमें सरफेस टेंशन की वैल्यू गिवन है और इसकी वैल्यू यहाँ पर दिया है 0.0245 न्यूटन, ठीक है, पर क्या लिखेंगे, मीटर, ये हमें गिवन है। Rises to a height of 4 centimetre, तो हाइट हमें दिया है और उसकी हाइट की वैल्यू है 4 सेंटीमीटर, डन। और आगे क्वेश्चन में क्या बोला है कि जो एंगल ऑफ कॉन्टैक्ट है थीटा, वो आपको यहाँ पर क्या यूज़ करना है, 28 डिग्री। ये 28 डिग्री दे दिया तो थोड़ा सा यहाँ पर अब आपको log टेबल बुक का यूज़ करना पड़ जाएगा। अगर रैंडम 30 या 60 डिग्री वैल्यू होती तो काफ़ी आसान हो जाता हमारे लिए। और जी की वैल्यू तो उसने बोला है कि 9.8 मीटर पर सेकेंड स्क्वायर ही यूज़ करना है। तो ये सारा गिवन डेटा अपने पास है। सबसे पहली बात तो ये आती है कि हमें कन्वर्जन करने होंगे। तो जो मिलीमीटर में दिया है उसे मीटर में कन्वर्ट करेंगे तो 0.25, अब याद रखना है कि मिलीमीटर से मीटर में कन्वर्ट करने के लिए ten raise to minus three से मल्टीप्लाई करना है। इसे हम और थोड़ा सिंप्लीफाई करके लिख लेंगे 25 into ten raise to minus five, ठीक है, मीटर। वहीं पर जो सरफेस टेंशन है वो तो सही दिया है, लेकिन इसे हम थोड़ा सा और सिंप्लीफाई करके लिखेंगे 245, और मैं कितने डिजिट शिफ्ट कर रहा हूँ 4, तो ये हो जाएगा ten raise to minus four और इसका यूनिट हो जाएगा न्यूटन पर मीटर। वहीं एच की जो वैल्यू है वो सेंटीमीटर में दिया है तो ये हो जाएगा 4 into ten raise to minus two metre, done. बाकी सब कुछ सही है। अब यहाँ पर हमें फॉर्मूला यूज़ करना है। तो कैपिलरी राइज का मैंने अभी अभी आपको फॉर्मूला बताया था। क्या फॉर्मूला होता है, एच इज इक्वल टू, इसका फॉर्मूला होता है two T cos theta upon R rho G, ठीक है। तो जैसे यहाँ पर मुझे रो निकालना है तो मैं क्रॉस मल्टीप्लिकेशन करूँगा, तो इसे मैं यहाँ पर लिख सकता हूँ H R rho G is equal to two T cos theta, ठीक है। नेक्स्ट स्टेप में क्या हो जाएगा, therefore you will write rho is equal to, ये हो जाएगा two T cos theta अपॉन, अपॉन में क्या आ जाएगा, एच आर और जी, ठीक है। अब यहाँ पर आपको क्या करना है, इन सब की वैल्यूज़ को पुटअप करना है और इसे सॉल्व करना है, ठीक है। तो देखो खाली आपको क्या याद रखना है कि यहाँ पर कॉस 28 की जो वैल्यू है, कॉस 28 डिग्री की जो वैल्यू है, उसके लिए आपको log टेबल बुक में नेचुरल कॉस में जाके देखना है कि 28 में 0 में क्या वैल्यू है, ठीक है। तो वैल्यू आप वहाँ से देख लेना, बाकी सारी वैल्यूज़ को रख के जो जिन वैल्यू से जो कैंसिल हो रही है उसे कैंसिल कर देना और लास्ट में log antilog use करके इसे सॉल्व कर लेना। तो इस तरीके से यहाँ पर जो भी 2014 से लेकर 2023 तक में जो क्वेश्चंस यहाँ पर पूछे गए थे वो सारे ऑलमोस्ट हमने यहाँ पर कवर अप कर लिए हैं, ठीक है। तो मुझे लगता है कि ओवरऑल आपको एक बेसिक आइडिया आ गया होगा कि इस चैप्टर से किस तरीके से क्वेश्चन एग्जाम में पूछे जाते हैं, ठीक है।